Welcome to Math Axis, CBSE class 9, chapter 2, polynomial exercise 2.1, question number 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे पूछा गया है कि give one example each of the each of a binomial of degree 35 and of a monomial of degree 100। यानी कि हमें इसमें पूछा गया है कि हमें एग्जाम्पल देना है एक पॉलिनोमियल का, एक ऐसा पॉलिनोमियल जिस जो कि बाइनोमियल हो और डिग्री कितनी हो 35 हो, एंड एक ऐसे पॉलिनोमियल के बता, बारे में बताना है कि जो मोनोमियल हो और जिसकी डिग्री क्या हो 100 हो। तो देखिए इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले, इसको सॉल्व करने से पहले पहले हम जान लेंगे कि बाइनोमियल क्या होता है। बाइनोमियल एंड मोनोमियल हम किसे कहते हैं, मोनोमियल हम किसे कहते हैं, बाइनोमियल और मोनोमियल किसे कहते हैं, ठीक है। तो देखिए एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर 1 में हमें यहाँ पे जो एक्सप्रेशंस दे रखे हैं, पहला दे रखा है four x square minus three x plus seven and दूसरा हमें दिया गया है y square plus root two, तीसरा दिया है, अभी क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन नहीं है, आपको क्या समझना है, पहले हमें जानना है कि मोनोमियल बाइनोमियल किसे कहते हैं, देन हम इसका सॉल्यूशन अपने मन से भी लिख लेंगे, ठीक है। तो देखिए जो क्वेश्चन नंबर 1 के पार्ट फर्स्ट में हमें एक दे रखा है पॉलिनोमियल कि four x square minus three x plus seven, ये हमें दिया हुआ है, एंड इसका पार्ट सेकेंड दिया गया है हमें y square plus root two, ठीक है। और हम अगर एक ऐसा एक और पॉलिनोमियल लिख लें जो कि ऐसा हो टू एक्स स्क्वायर, क्या हो टू एक्स स्क्वायर, कुछ इस टाइप का हो। तो देखिए जो ये इनको हम क्या बोलते हैं, टर्म्स, क्या बोलते हैं, टर्म्स बोलते हैं। तो इसमें कितने टर्म हैं, 1 2 3, इसमें कितने टर्म्स हैं तो 1 2, और इसमें कितने टर्म हैं तो सिंगल टर्म है, इसमें 2 टर्म है और इसमें 3 टर्म है। तो टर्म्स के हिसाब से on the basis of terms, on the on the basis of terms, terms के हिसाब से हम पॉलिनोमियल को 3-4 कैटेगरी में बांटा गया है, जिसमें अगर आपका 3 टर्म वाला है पॉलिनोमियल तो उसको हम बोलते हैं ट्राइनोमियल। क्या बोलते हैं, ट्राइनोमियल। अगर 2 टर्म का है यानी कि इसमें सिर्फ और सिर्फ 2 टर्म दिए गए हैं तो इसको हम बोलते हैं बाइनोमियल, बाइनोमियल। एंड अगर सिंगल टर्म का है तो उसको बोला जाता है मोनोनोमियल, मोनोमियल, क्या बोला जाता है, मोनोमियल। तो ये था, ये तो है कि पॉलिनोमियल को टर्म के हिसाब से 3 कैटेगरी में बांटा गया है, ट्राइनोमियल, बाइनोमियल और मोनोमियल। अब डिग्री क्या होता है ये भी जान लेते हैं। देखिए डिग्री मतलब क्या है कि जो माने एक्सप्रेशन लिखा गया है four x square plus x plus seven, ये लिखा गया है four x square minus three x plus seven. तो यहाँ पे क्या है कि इस यहाँ पे जो एक्स का एक्सपोनेंट है 2 है, यहाँ पे एक्स का एक्सपोनेंट 1 है और यहाँ पे एक्स का एक्सपोनेंट 0 है। तो पॉलिनोमियल में जो एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट होता है, यानी जो पॉलिनोमियल में एक्स का हाईएस्ट पावर होता है, उसी को बोला जाता है डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल। क्या बोला जाता है, डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल, ठीक है। तो इस पॉलिनोमियल का डिग्री क्या हो जाएगा, 2।
और इसमें इसकी हम बात करें तो यहाँ भी हाईएस्ट पावर क्या है? टू, और यहाँ भी हाईएस्ट पावर क्या है? टू, यानी कि डिग्री क्या है? टू। अगर एक ऐसा हम पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन लिखें कि three x cube plus four x four y, three x cube plus four x four plus six x five, तो यहाँ पे इसका डिग्री क्या होगा? तो एक्स का हाईएस्ट पावर, एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट। तो देखिए एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट क्या है? फाइव है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी? फाइव। इसकी डिग्री क्या हो जाएगी? फाइव। तो on the basis of degree, on the basis of degree, degree के हिसाब से भी पॉलिनोमियल को तीन चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया। जो फर्स्ट कैटेगरी है उसको बोला गया लीनियर। क्या बोला गया? लीनियर, जिसकी डिग्री क्या हो तो वन हो। तो लीनियर का अगर हम एग्जांपल लिखना चाहें तो लीनियर का एग्जांपल क्या हो जाएगा कि थ्री एक्स प्लस फाइव, ये क्या है? एक लीनियर पॉलिनोमियल है। एक और अगर इसका हम एग्जांपल लिखना चाहें तो टू एक्स प्लस सिक्स, ये भी क्या है? एक लीनियर पॉलिनोमियल है। ठीक है, सेकेंड जो टाइप आता है उसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक। क्या बोलते हैं? क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल। अब क्वाड्रेटिक मतलब क्या है कि जिसका डिग्री टू हो, ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो? टू हो। जैसे कि पहला आपका यहाँ पे एग्जांपल दे रखा था कि four x square minus three x plus seven, इसका डिग्री क्या है? टू है, तो इसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या बोलते हैं? Quadratic polynomial. एंड थर्ड वाला है, थर्ड टाइप का जो है आपका वो है क्यूबिक, क्यूबिक पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल। ठीक है, हमें तो यहाँ क्लास नाइन्थ में सिर्फ तीन के बारे में डिस्कस करना है, लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है? जिसका डिग्री क्या हो? थ्री, जिसकी डिग्री क्या हो? थ्री। और हम इसका एग्जांपल लिखना चाहें तो एग्जांपल क्या हो जाएगा? X cube minus four x square plus three x plus six, यह जो है एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्या है? क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो अभी, अभी तक हमने यहाँ पे दो चीज़ें सीखी कि ट्राइनोमियल, बाइनोमियल और मोनोमियल किसे कहते हैं, लीनियर क्या होता है, क्वाड्रेटिक क्या होता है और क्यूबिक क्या होता है। तो क्या है यहाँ पे कि टर्म्स के हिसाब से पॉलिनोमियल को डिवाइड किया गया ट्राइनोमियल, बाइनोमियल और मोनोमियल में, एंड डिग्री के हिसाब से डिवाइड किया गया लीनियर, क्वाड्रेटिक एंड क्यूबिक। किसमें डिवाइड किया गया? लीनियर, क्वाड्रेटिक एंड क्यूबिक। अब डिग्री क्या होता है? तो जो क्वेश्चन में जो भी x का हाईएस्ट एक्सपोनेंट होगा, क्वेश्चन में जो भी x का हाईएस्ट एक्सपोनेंट होगा उसको हम बोलते हैं डिग्री। क्या बोलते हैं? डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल। ठीक है, तो आइए अब हम क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें दिया गया है, यहाँ पे हमें सॉरी क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें अपने मन से एग्जाम्पल देना है एक बाइनोमियल का जिसका डिग्री थर्टी फाइव हो और एक मोनोमियल का जिसका डिग्री हंड्रेड हो। तो बाइनोमियल आपको पता चल गया है कि बाइनोमियल क्या होता है। तो बाइनोमियल मतलब क्या है कि जिसकी डिग्री, जिसमें दो टर्म्स हो, जिसमें दो टर्म्स हो और डिग्री क्या, कंडीशन क्या दे रखा है कि डिग्री कितनी होनी चाहिए, थर्टी फाइव। तो हम कुछ भी अपने मन से एग्जाम्पल लिखते हैं, जैसे ऐसा लिख लें कि एक्स का पावर थर्टी फाइव प्लस टू, ये भी क्या है, एक बाइनोमियल है जिसमें दो टर्म्स हैं और डिग्री क्या है, थर्टी फाइव है। तो ये हो गया। और हमें जो अगला लिखना है मोनोमियल, क्या लिखना है, हमसे पूछा गया है मोनोमियल, पूछा गया है monomial of degree hundred, degree hundred. तो मोनोमियल मतलब हम ऐसा लिखना है जिसमें सिंगल टर्म हो, क्या हो, सिंगल टर्म हो। तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि टू एक्स का पावर हंड्रेड, ये भी क्या हो गया, तो ये एक ऐसा मोनोमियल है जिसका डिग्री क्या है, हंड्रेड है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री का सॉल्यूशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे पूछा गया है कि write the degree of each of the following polynomial. तो हमें यहाँ पे कुछ पॉलिनोमियल्स दिए गए हैं, उनका डिग्री लिखना है। क्या लिखना है, तो हमें उनके डिग्री के बारे में बताना है कि इनका डिग्री क्या होगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया गया है कि पहला जो दिया गया है five x cube plus four x square plus seven x. तो मैंने आपको अभी बता रखा है डिग्री मतलब क्या है कि देखना है हमें कि एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट कितना है, एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट कितना है। तो यहाँ पे एक्स का हाईएस्ट एक्सपोनेंट क्या है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है और यहाँ पे वन है। तो सबसे बड़ा वाला क्या है, थ्री, यानी इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, तो इसका डिग्री हो जाएगा थ्री। तो पहले का डिग्री हो गया थ्री। सेकेंड हमसे पूछा गया है four minus y square, four minus y square. तो फोर माइनस वाई स्क्वायर यहाँ पे क्या है, हाईएस्ट डिग्री क्या है, टू है, तो यहाँ पे डिग्री हो गया टू। थर्ड हमसे पूछा गया है five t minus root seven. अब देखिए यहाँ पे टी का हाईएस्ट पावर क्या है, वन, तो डिग्री क्या हो जाएगी वन। और फोर्थ हमसे पूछा गया है तो एक सिंगल नंबर दिया गया है, तो इसकी डिग्री क्या होगी, तो इसकी डिग्री हो जाएगी ज़ीरो। जब कोई वेरिएबल ही नहीं है तो उसका डिग्री क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि किसी भी नंबर का पावर अगर ज़ीरो होता है तो हमें पता है कि उसका आंसर क्या होता है, वन। तो अगर यहाँ पे थ्री नहीं है मतलब क्या है, कोई यहाँ, कोई यहाँ पे ऐसा एक वेरिएबल रहा होगा जिसका डिग्री क्या होगा, ज़ीरो होगा, जिसके वजह से वो हट गया है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे पूछा गया है कि classify the following as a linear, quadratic and cubic. तो हमें यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उन्हें क्लासीफाई करना है लीनियर, क्वाड्रेटिक एंड क्यूबिक के फॉर्म में। तो मैंने आपको भी बताया था कि लीनियर क्या होता है, लीनियर जिसका डिग्री वन होता है, क्वाड्रेटिक जिसका डिग्री टू होता है और क्यूबिक जिसका डिग्री थ्री होता है। ठीक है, तो पहले एक बार आप खुद से सोचें कि फाइव का जो पहला है उसका आंसर क्या होगा। तो फाइव का जो पहला दे रखा है कि एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, तो पहले तो हम इसका डिग्री चेक करेंगे कि इसका डिग्री क्या है। तो देखिए यहाँ पे एक्स का हाईएस्ट पावर, हाईएस्ट पावर क्या है, चाहे एक्सपोनेंट क्या हो, क्या है, टू है, यानी कि डिग्री क्या है, तो डिग्री है इसका टू। और जब डिग्री टू होती है तो उस पोलिनोमियल को हम क्या कहते हैं, क्वाड्रेटिक। क्या कहते हैं, क्वाड्रेटिक। ठीक है, यानी कि क्या हो गया, ये पहला जो है आपका है क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। ठीक है, सेकंड है इसका x minus x cube, x minus x cube. तो यहाँ पे जो हाईएस्ट एक्सपोनेंट है x का वो क्या है, तो थ्री, यानी कि डिग्री क्या हो गई, थ्री डिग्री है। तो जब डिग्री थ्री का पोलिनोमियल होता है तो उसको हम कहते हैं क्यूबिक पोलिनोमियल। क्या बोलते हैं, क्यूबिक पोलिनोमियल। ठीक है, फोर्थ आ गया, थर्ड आ गया आपका y plus y square plus four. देखिए तो ये एक पोलिनोमियल है इन वेरिएबल y, और यहाँ पे y का हाईएस्ट एक्सपोनेंट क्या है, टू है, तो इसकी डिग्री आ गई टू, ये बन जाएगा आपका क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। ठीक है, एंड फोर्थ, फोर्थ आपका है वन प्लस एक्स। अब यहाँ पे x का हाईएस्ट एक्सपोनेंट क्या है, तो वन है। तो जब डिग्री, जब हाईएस्ट एक्सपोनेंट वन है, यानी कि इसकी डिग्री क्या है, वन है, डिग्री वन है, तो ये होता है लीनियर। क्या होता है, लीनियर। और फिफ्थ है थ्री टी, इसकी डिग्री क्या है, इसकी डिग्री भी वन है, तो इसको बोलेंगे हम लीनियर। क्या बोलेंगे, लीनियर पोलिनोमियल। ठीक है, एंड सिक्स्थ क्वेश्चन हमें दिया गया है आर स्क्वायर। देखिए यहाँ डिग्री क्या है, तो यहाँ हाईएस्ट पावर इसका है टू, डिग्री क्या है, तो डिग्री इसकी है टू है, यानी ये क्या है, तो जब दो डिग्री का होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक। क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। एंड सेवेंथ है और सेवन एक्स क्यूब, इसका डिग्री क्या है, तो डिग्री इसकी थ्री है, डिग्री कितनी है, थ्री है, तो जब थ्री डिग्री का होगा तो क्या बोलेंगे, क्यूबिक पोलिनोमियल। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव का सॉल्यूशन। Thank you.